हरियाणा में मानसून रुक रुक कर एक्टिव हो रहा है। अब दो दिन और एक्टिव रहेगा। इसके बाद बारिश में कमी देखी जा सकती है। भारत मौसम विज्ञान के मुताबिक आज हरियाणा के 15 शहरों में मध्यम से तेज बारिश की संभावना है, जिसके चलते भारी बारिश का yellow अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक कुरुक्षेत्र, करनाल, पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, झज्जर, गुरुग्राम, मेवात, पलवल, फरीदाबाद, रोहतक, सोनीपत, पानीपत में बारिश के आसार हैं। गुरुवार को भी कई जगह पर बारिश हुई है, लेकिन बारिश से हवा में नमी बनी हुई है। मौसम के बार बार कमजोर पड़ने से लोगों को उमस से परेशानी झेलनी पड़ रही है। वहीं मानसून फिर से कमजोर पड़ने से उमस का दौर फिर से शुरू होने के आसार हैं। जुलाई में कम बारिश के बाद अब अगस्त में सामान्य से अधिक बारिश हुई थी। वहीं सितंबर में अभी तक अच्छी बारिश देखने को मिली है। हरियाणा में मौसम आमतौर पर 17 सितंबर तक परिवर्तनशील रहने की संभावना रहती है, जिससे आज रात से लेकर 14 सितंबर के दौरान राज्य के ज्यादातर क्षेत्रों में बीच बीच में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। ऐसे में कहीं कहीं तेज गरज चमक के साथ बारिश की संभावना है। 15 सितंबर से फिर से बारिश की गतिविधियों में कमी आने तथा तापमान में हल्की बढ़ोतरी होने की संभावना है। मानसून ट्रफ सामान्य स्थिति पर उत्तर की तरफ बने रहने और अरब सागर से नमी वाली हवाएं आने की संभावना से मौसम खराब रहेगा। 14 सितंबर तक राज्य के ज्यादातर क्षेत्रों में बीच बीच में हवाएं व गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। कुछ एक स्थानों पर तेज बारिश की संभावना है। 15 सितंबर से फिर से बारिश में कमी आने और तापमान में हल्की बढ़ोतरी की संभावना है। मौसम विभाग ने कहा है कि दक्षिण पश्चिम मानसून 19 से 25 सितंबर के बीच लौटना शुरू हो सकता है। सामान्य रूप से मानसून पश्चिमोत्तर भारत से 17 सितंबर से लौटना शुरू होता है। मानसून सीजन 15 अक्टूबर तक पूरे भारत से खत्म हो जाता है।